Welcome friends, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है हमारी online platform, online channel MPS Motivators पर। Myself Mukeshkumarpandey. Friends, आज के सेशन में हम लेकर हाजिर हैं class 12th Bihar Board exam 2024 के लिए। एंड आज के सेशन में Class 12th English paper से पोएट्री सेक्शन से हम पहुंच चुके हैं पोएम नंबर 2। सो फ्रेंड्स, हम आज के सेशन में पहुंच चुके हैं पोएम नंबर 2 पर, from the poetry section Class 12th English paper Bihar Board. And the poem name is Song of Myself and its speaker name is, its poet name is Walt Whitman. आज का कविता एक इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग कविता है जिसको लिखने वाले अमेरिका के रहने वाले एक मशहूर कवि थे। So friends, today session introduction session. आज का जो सेशन है यह Introduction सेशन है। एंड Introduction सेशन में मुख्यतः हम दो बातों पर जिक्र करते हैं। एक, कवि का परिचय सबसे पहले जानते हैं, एंड दूसरा, कवि ने जो शीर्षक दिया है, शीर्षक यानी जो टाइटल दिया है Song of Myself, उस Song of Myself देने के पीछे उसका क्या लॉजिक है, क्या कारण है, क्या उद्देश्य है, इस पर भी जिक्र करते हैं, क्योंकि यह जरूरी है। किसी प्रोज अथवा पोइट्री का सारांश जानने से पहले आपके लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा कि पहले आप उसका Introduction जाने, कवि का परिचय जाने, कवि कहाँ का रहने वाला था, कवि का जन्म कब हुआ था, कवि ने कौन-कौन से वर्क्स लिखे थे, कवि जो कविता लिखा है इस कविता में उसके लिखने का क्या मकसद था, उसके लिखने के पीछे उसका क्या उद्देश्य था। इन बातों की जानकारी जब स्पष्ट रूप से आपको हो जाएगी, उसके बाद आप समरी पर चलेंगे, सारांश पर चलेंगे तो एकदम अति उत्तम होगा। पहले Introduction सेशन में हम परिचय जानेंगे Walt Whitman का, फिर हम शीर्षक जो टाइटल दिया है Song of Myself, उस पर हम चर्चा करेंगे, उसका जिक्र करेंगे। उसके बाद चलेंगे हम पार्ट 2, एंड पार्ट 2 जो हमारा समरी सेशन होता है, समरी सेशन पर हम हिंदी एंड अंग्रेजी वन बाय वन सारांश का जिक्र करेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। फिलहाल आज का सेशन Class 12th के लिए है। वैसे स्टूडेंट्स जो Class 12th में है, Bihar Board से जुड़े हुए हैं, 2024 में होने वाली Class 12th Board exam की तैयारी कर रहे हैं, जुड़िए हमसे हमारे MPS Motivators के साथ, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ। घर बैठे अपनी तैयारी कीजिए सभी सब्जेक्ट्स के लिए। 10 से 15 मिनट का समय निकालिए, हमसे जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और घर बैठे वीडियोस देखें, अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करें। तो चलते हैं, सबसे पहले देखते हैं Walt Whitman.
Walt Whitman अंग्रेजी के एक मशहूर कवि थे। He was born in the year of 1819 in the United States of America. 1819 में अमेरिका में जन्म हुआ था वाल्ट वाइटमैन का। एंड वाल्ट वाइटमैन अंग्रेजी के एक मशहूर कवि बने। बट कवि बनने से पहले, अंग्रेजी साहित्य के लेखक बनने से पहले, एक फेमस ऑथर बनने से पहले वाल्ट वाइटमैन के द्वारा कई अलग-अलग क्षेत्रों में काम किया गया। He started working as a carpenter before his 12th birthday. 12 वर्ष के अवस्था से पहले ही इन्होंने कारपेंटर का काम शुरू कर दिया था। अपने उम्र के 12 वर्ष बीते भी नहीं थे कि इनके द्वारा कारपेंटर, बढ़ई का काम, लकड़ी का काम इनके द्वारा शुरू कर दिया गया था। And he also worked in many areas like a teacher, an editor, a volunteer, a printer, यानी कई प्रकार के अलग-अलग क्षेत्रों में इन्होंने अपनी सेवा दी। एक शिक्षक के रूप में भी इन्होंने काम किया, संपादक एडिटर के रूप में इन्होंने काम किया, वॉलंटियर, जब सिविल वार चल रहा था अमेरिका में उस वक्त ये वॉलंटियर बन करके लोगों की सेवा किए, जो घायल हुए थे, इंजर्ड हुए थे सिविल वार में, उनकी मदद किए। And finally Walt Whitman became a great author of English literature. तो फ्रेंड्स, ताजुब होगा जान करके, सुन करके कि इतने सारे विद्याओं में काम करते हुए अंत में जाकर के वाल्ट वाइटमैन अंग्रेजी के कवि बने। 12 वर्ष की अवस्था में कारपेंटर का काम शुरू किया, उसके बाद एक टीचर का काम किया, फिर एडिटर का काम किया, वॉलंटियर का काम किया, प्रिंटर का काम किया, यानी कि प्रेस में कह सकते हैं छापने का काम, जो छपाई होती है, प्रिंट होता है, उसका भी इन्होंने काम किया, बखूबी अंजाम दिया, कई प्रकार के सेवा दी। And finally he became the famous poet of English literature of this world. America में जितने भी अंग्रेजी के साहित्यकार हुए हैं उनमें से वाल्ट वाइटमैन का नाम सभी लोगों में सबसे ऊपर लिया जाता है। And he died in the year of 1892. 1892 में वाल्ट वाइटमैन का निधन हो गया था। तो फ्रेंड्स, आज की जो कविता है Song of Myself, ये इनके द्वारा लिखी गई है, क्योंकि 1855 में 1855 में इनकी एक कविताओं का संग्रह जारी हुआ था जिसका नाम था लिप्स ऑफ ग्रास। 1855 में कविताओं का एक कलेक्शन आया लिप्स ऑफ ग्रास, उसी कलेक्शन से लिया गया यह एक कविता है Song of Myself, मेरा गीत। अगर इस टाइटल पर जिक्र करते हैं, टाइटल का चर्चा करते हैं तो मेरा गीत, और इस कविता में Walt Whitman के द्वारा अपनी निजी जीवन का चर्चा किया गया है। हमें अपने जीवन में कैसे जीना है, हमें अपने जीवन में कैसे खुश रहना है, हमें अपने जीवन को कैसे स्ट्रोंग बनाना है, इन सभी बातों का जिक्र Walt Whitman के द्वारा कविता Song of Myself में की जा रही है। इन्होंने अपना एक आइडियोलॉजी बनाया है, एक विचारधारा बनाया है और उसी विचारधारा पर ये अपने जीवन को जीते हैं। लोगों को भी राय देते हैं कि आप भी मेरे तरह ही अपने जीवन को जिएं, जैसे मैं अपने जीवन को जीता हूं, जो मेरा सिद्धांत है उस सिद्धांत को आप भी फॉलो कीजिए, आप भी एकदम प्रसन्न रहिएगा, फिट रहिएगा। क्योंकि Walt Whitman अपने लाइफ में एक आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं और वो जो विचारधारा है, जो सिद्धांत है, उसका जिक्र इन्होंने अपनी कविता Song of Myself में किया है। मेरा गीत, स्वयं का गीत। और वो गीत क्या है? वही तो इनका विचारधारा है, वही तो इनका प्रिंसिपल है, वही तो इनका सिद्धांत है। तो फ्रेंड्स, ये जो टाइटल दिया गया है, जो शीर्षक दिया गया है, इस शीर्षक में वो अपने जीवन के बारे में बता रहे हैं। वो अपना जीवन कैसे जीते हैं, सुबह में जगते हैं, शाम को सोने तक क्या-क्या करते हैं ताकि इनका जीवन स्ट्रांग रहे, ब्यूटीफुल रहे, हेल्दी रहे एंड हैप्पीएस्ट लाइफ रहे। ये सब बातों का जिक्र पूरी तरह से हम अपने करेंगे पार्ट 2, जो हमारा समरी सेशन होगा। आज का Introduction सेशन में जो मैंने बताया, Introduction सेशन के लिए ये बिल्कुल पर्याप्त है। उम्मीद करते हैं क्लास 12th के वैसे स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं 2024 में होने वाली Bihar Board एग्जाम के लिए, घर बैठे समय निकालिए, ज्वाइन कीजिए हमारी ऑनलाइन सेशन को, हर प्रकार के सब्जेक्ट्स को स्ट्रांग कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में for the complete summary of Song of Myself. देखते रहिए MPS Motivators. Till then, thank you, thank you very much.